Hi student, hi. So हम आज जो पढ़ रहे हैं वो है indus valley civilization से uh, uh, आगे का टॉपिक हम पढ़ेंगे। And so we will study about Indus Valley civilization, what is Indus Valley civilization and why it is known as the oldest civilization. So it is believed कि indus valley civilization तैंतीस सौ जो साल है जीसस क्राइस्ट के बर्थ से ये एग्जिस्ट करता था, तेरह सौ साल के बीच में। indus valley civilization को हम सिविलाइजेशन बोलते हैं because it emerged around Indus and its tributaries. Some settlements also emerge around Ghaggar Hakra river. Indus valley civilization को हम harappan civilization भी बोलते हैं क्योंकि फर्स्ट सिटी जो एक्सकेवेट की थी, डिगिंग अप, वो हड़प्पा में थी। सो, ये नाइनटीन ट्वेंटी वन में डिस्कवर्ड हुआ था। प्रेजेंट डे हड़प्पा में एक आर्कियोलॉजिस्ट थे doctor Raj Bahadur Dayaram Sahni and John Marshall. At about the same time R D Banerjee ने एक्सकेवेट किया था साइट किसका, मोहनजोदारो का, सिंध में। लार्ज स्केल एक्सकेवेशन किए गए तो मोहनजोदारो में under the supervision of Marshall in nineteen thirty one. जो लोग थे इस सिविलाइजेशन के वो ब्रोंज को यूज़ करते थे प्रीडोमिनेटली एंड दस ये जो पीरियड है इसको हम ब्रोंज एज भी बोलते हैं। ब्रोंज क्या होता है, एक एलॉय होता है कॉपर का और टिन का, या फिर इसको हम चालकोलिथिक कल्चर भी बोलते हैं। तो अगर हम इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट देखें तो हमें ये पता चलता है कि जो हमारा indus valley civilization है वो एक्चुअली में बिगर था एंड जो इजिप्ट था और मेसोपोटामिया था उससे भी बड़ा था, राइट। सो, ये कहाँ से आता है, नॉर्थ वेस्ट जो पार्ट होता है इंडिया के सब कॉन्टिनेंट का, वहाँ से आता है और ये फिर साउथ की तरफ और ईस्ट की तरफ स्प्रेड करता है। ये जम्मू से नर्मदा वैली तक आता है साउथ में, and from the Makran coast of Balochistan in the west to Yamuna in the east. ठीक है, तो इसका ये हम स्प्रेड यहाँ पे देख सकते हैं, स्प्रेड इसका कहाँ से होता है। ठीक है, okay. So Indus valley civilization को हम तीन फेजेस में आ, उसको हम क्लासिफाई कर देते हैं। पहली फेज है three thousand three hundred B C to two thousand six hundred B C. Mature phase आती है जब सिविलाइजेशन पीक पे होता है, twenty six hundred B C से one nine zero zero B C, and उसके बाद आती है फिर लेट फेज जो one nine zero zero B C से one three zero zero B C तक आती है। One four zero zero Harappan sites अब यहाँ पे है सब कॉन्टिनेंट में। ये early, mature and late phases जो है हड़प्पन कल्चर का उसको बिलोंग करता है। However number of the sites belonging to the mature phase is limited. सिर्फ मैच्योर फेज में जो साइट्स थी वो लिमिटेड है। So of these limited sites को हम टाउन बोल सकते हैं एंड ये जो टाउन्स है ये हड़प्पा है पाकिस्तान में, ठीक है, पंजाब, मोहनजोदारो जिसका मतलब होता है mound of the dead man. Then we have Chanhudaro Sindh, Pakistan, Lothal, Dholavira and Surkotada Gujarat में, बनावली होता है, राखीगढ़ी होता है हरियाणा में एंड कालीबंगन होता है राजस्थान में। तो ये एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट है। अब हम देख रहे हैं indus valley civilization two six zero zero से वन नाइन जीरो जीरो, ठीक है। ये मोहनजोदारो है, this is Chanhudaro, this is Makran coast, this is Sutkagen Dor, then we have Dholavira, Indus river, Jhelum, Chenab, Ravi, Sutlej, Beas, Banawali, Rakhigarhi, Kalibangan etcetera. So अब हम देखते हैं भाई इसमें जो indus valley civilization में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो नोट करने लायक है, जो बहुत ही हमें अमेज करती है, वो है टाउन प्लानिंग और अर्बन आर्किटेक्चर, जो अभी भी इतने साल बाद भी एक पॉइंट है डिस्कशन का, एक टॉपिक है डिस्कशन का। यहाँ के जो र्यून्स है टाउन के वो अभी भी अवेलेबल है और वो एक शाइन करते साइन शो करते हैं कि रिमार्केबल उन लोगों की टाउन प्लानिंग थी, एक्सीलेंट सैनिटेशन सिस्टम था। टाउन को यूजुअली वो लोग दो पार्ट्स में डिवाइड करते थे। पहला होता था सिटाडेल, जिसको एक एलिवेटेड प्लेस पे क्या करते थे, कंस्ट्रक्ट करते थे और फिर उसको फोर्टिफाइड कर दिया जाता था। और बाकी जो रिमेनिंग टाउन था जिसको हम बोलते थे citadel, it was built on the top of a mound of bricks almost twelve metres high, large staircase ran up the side of this mound. तो ये हमारा सिटाडेल है, ये थोड़ा सा एलिवेशंस पे आपको दिखाई देगा, फिर उसको फोर्टिफिकेशन कर देते हैं, राइट, फोर्टिफिकेशंस कर देते हैं। तो बहुत सारी बिल्डिंग्स स्ट्रक्चर्स सिटाडेल में सजेस्ट करते हैं कि ये जो एरिया है it might have been used for public gatherings के रिलीजियस एक्टिविटीज़ के लिए यूज हुआ हो या फिर कुछ इम्पोर्टेंट इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज़ की गई हो। छोटे छोटे जो बिल्डिंग्स है जो which were probably homes do exist on the citadel mound, however वो कॉमन नहीं है। हाउसेस इनहैबिटेड जो था कॉमन पीपल जहाँ पे रहते थे, followed by a grid system, वो एक ग्रिड सिस्टम से क्या होता था, फॉलो होता था। Streets used to run from north to south and east to west, intersecting each other at right angle. Drainage system इनका बहुत ज़बरदस्त था, बहुत ही इम्प्रेसिव था। हर एक जो हाउस है उसकी खुद का कोर्टयार्ड था, खुद का वहाँ पे बाथरूम था। ड्रेन्स जो होता था, जो भी पानी होता था बाथरूम से, वो were connected to street drains.
Street drains were equipped with manholes. Perhaps no other civilization gave so much attention to health and cleanliness as Harappan did. तो यहाँ से हमें पता चलता था कि वेल प्लान्ड इन लोगों के क्या होते थे, वेल प्लान्ड इन लोगों का जो है वो सिटीज़ होती थी। अब यहाँ पे एक हड़प्पा जो टाउन है उसकी यहाँ पे पिक्चर दी गई है and this is the real representation. This is like exactly जिस तरह से हड़प्पा के जो टाउन्स हैं वो दिखते थे वही रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे किया गया है, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये थोड़े से एलिवेशंस पे है एंड ये क्या है, यहाँ पे इधर चलने की जगह है, इधर चलने की जगह है एंड यहाँ पे फिर आप देख सकते हो छोटे छोटे घर हैं सबके बेसिकली, और पूरा एकदम सैनिटेशंस पे ध्यान देते थे, क्लीनलीनेस पे इन लोगों का ज़बरदस्त ध्यान था। टाउन प्लानिंग की जो बात है वो हड़प्पा से शुरू हुई थी। So there were no stone built houses in the Indus cities. पत्थर के घर नहीं बने होते थे, ज़्यादातर जो घर थे वो पक्की ईंटों के बने होते थे। Unburnt sun dried bricks were also used in those portion of the houses. जैसे अनबर्न्ट सन ड्राइड ब्रिक्स कुछ आ, होती हैं ईंटें, जैसे कच्ची ईंटें भी जिसको बोलते हैं, वो अनबर्न्ट होती है, उनको आग में नहीं पकाया जाता है बट उनको सुखाया जाता है सूरज की किरणों में। कुछ पोर्शंस पे वो भी यूज़ होती थी। सो, जहाँ पे चांसेस जो है कंटेमिनेशन के through the water were least, contamination के चांसेस जहाँ पे कम थे। ब्रिक्स जो यूज़ थी सेम साइज था ब्रिक्स का, स्टेयर केसेस जो थे बिग बिल्डिंग्स के सॉलिड थे एंड जो ओके <coughs> सो uh, कुछ मेजर स्ट्रक्चर जो पाए गए थे सिविलाइजेशन में, जैसे कि ग्रेट बाथ है मोहनजोदारो में एंड ग्रेनरी, वे ये कहाँ पे हड़प्पा में है। ग्रेट बाथ की अगर हम बात करें, great bath public water tank है। टैंक का जो मेजरमेंट्स है मेजर मेजरमेंट है मेजरमेंट है वो अप्रोक्सीमेटली बारह मीटर लंबा है और सात मीटर वाइड है with a maximum depth of two point four metres. दो वाइड स्टेयर केसेस हैं, one from north and one from the south, lead down into the tank. ये है ग्रेट बाथ का डिस्क्रिप्शन। इसकी अगर हम फ्लोर की बात करें तो ये जो जैसे पानी है, जब इसमें पानी डाला जाता है तो पानी जो है वो स्टोर कैसे होता है, water tight due to finely fitted bricks, और यहाँ पे जिप्सम प्लास्टर का यूज़ हुआ है on the edges of the bricks, ताकि जो टैंक को कैसे बनाया जा सके, वाटर टाइट बनाया सके। उसके बाद फिर जिप्सम प्लास्टर के बाद यहाँ पे एक थिक लेयर लगाई गई है बाइटुमेन का। Bitumen, what is this? It is a natural tar was laid along the sides of the tank and presumably also beneath the floor.
तो दो चीज़ें याद करने की जो है, जिप्सम का प्लास्टर और नेचुरल टार जिसको हम बाइटुमिन बोलते हैं, bitumen, gypsum plaster and bitumen. दो बड़े बड़े दरवाजे हैं, डोर्स है, lead into the complex from the south. A series of rooms are located along the eastern edge of the building and in one room there is a well that may have supplied some of the water needed to fill the tank. Rainwater may also have been collected for filling the tank, but no inlet drains have been found. Inlet drains कोई भी पाए नहीं गए हैं, आ, तो बहुत सारे रूम्स हैं ईस्टर्न एज पे of the building and in one room there is a well that may have supplied some of the water. एक रूम ऐसा भी है जहाँ पे वेल पाया गया है, तो ऐसा लगता है कि पानी की जो सप्लाई है वो यहीं से हुई है। रेन वाटर से भी हो सकता है कि ये टैंक को फिल करने के लिए यूज़ होता हो, बट कोई भी इनलेट ड्रेन्स नहीं यहाँ पे पाई गई है। ज़्यादातर स्कॉलर अग्री करते हैं that this tank would have been use for special religious function, जहाँ पे पानी यूज़ होता था प्यूरिफाई करने के लिए, and confirm the wellbeing on the bathers, gypsum plaster and bitumen. So ये देखिए, ये ग्रेट बाथ की पिक्चर है जो यहाँ पे पाया गया है। सो you can see यहाँ पे स्टेयर केसेस है, इस पे नीचे यहाँ पे आते हैं एंड फिर ये टू पॉइंट फोर फीट इसकी डेप्थ है। इधर नॉर्थ साउथ दोनों डायरेक्शन में है एंड then बाकी आप यहाँ पे रूम देखेंगे। ग्रेट ग्रैनरी भी मिली है। ग्रैनरी का जो मेजर्स है वो पैंतालीस मीटर लंबा है और पैंतालीस मीटर इसका वाइड है। पैंतालीस मीटर लंबा और पैंतालीस मीटर वाइड, ठीक है। दो रोज है सिक्स रूम के are arrange along a central passage way that is about. अब यहाँ पे ग्रैनरी में ये कहा गया है कि जो ये रूम्स थे वो पॉसिबली uh, क्या था, ऑक्यूपाइड थे। किससे ऑक्यूपाइड थे? रूम्स एक्चुअली में ऑक्यूपाइड थे वर्कर्स, जो वहाँ पे वर्कर्स काम करते थे, ठीक है, occupied by workers. Two rooms of six rooms are arranged along a central passageway that is about seven meters wide. Each room measures fifteen point two by six point one meters. So wooden superstructure supported by large column was possibly built on the top of the brick foundation with the stairs leading up from the central passage area. Okay, तो ग्रैनरी ना तो ये प्रोसेस करती है चर्ड ग्रेन्स, ना ही किसी तरह का यहाँ पे <clears throat> storage जो कंटेनर है वो यहाँ पे पाया गया है। Interpretation of such structures as granaries, it is based on comparison with Roman buildings. तो जैसे हमने बोला है कि ये ग्रैनरीज हैं, तो सिर्फ इंटरप्रिटेशन के बेसिस पे ही हमने ऐसा बोला है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे कोई भी इससे रिलेटेड स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस नहीं है, because यहाँ पे कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं पाई गई है जिससे हम ये कह सके कि ये ग्रैनरी है। Okay, so next is that ये ग्रेनरी है हड़प्पा की, एंड you can see यहाँ पे ये बिल्डिंग्स है जो कि स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं ग्रेन्स वगैरह को। एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो it is believed to be the main occupation of the Indus Valley civilization. जैसे एक मूवी आपने देखी थी indus valley के बारे में, सो एग्रीकल्चर यहाँ पे मेन ऑक्यूपेशन है indus valley पीपल का। Discovery of granary lends supports to this belief. Granary वहाँ पे लैंड पाई गई है तो वो क्या सपोर्ट करती है इस बिलीफ को कि यस यस यहाँ पे हो सकता है कि इधर यहाँ पे यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की गई है, और बिल्कुल हमारे पास यहाँ पे बहुत सारी एविडेंसेस हैं जो इस बात को सपोर्ट करते हैं, राइट। सो uh, अब यहाँ पे most of the agriculture took place during winter. Winter के टाइम पे ज़्यादातर जो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चरल जो प्रैक्टिसेस हैं वो विंटर के टाइम पे होती थी। indus valley के जो लोग थे वो क्या प्रोड्यूस करते थे ये हम अब देख लेते हैं। तो हम देखते हैं, चलिए क्या प्रोड्यूस करते हैं। वो प्रोड्यूस करते थे जैसे वीट है ना, वीट वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। वीट के बाद ये लोग प्रोड्यूस कर ले barley, barley, rye, peas, sesame, mustard, rice and cotton, ये सब यहाँ पे उगाया जाता था। And Indus Valley people were the earliest people to produce cotton. Cotton की अगर हम बात करें हमारे देश में तो ये indus valley के जो लोग थे वो सबसे पहले लोग थे जो कि प्रोड्यूस कर रहे थे किसको, कॉटन को। Alright, okay. Next is Greeks called it Sindon. Sindon वो बोलते थे, जो ग्रीक्स के लोग आते थे वो indus valley इंडस रिवर को क्या बोलते थे, सिंदोन बोलते थे। सिंध uh, जो नाम है उससे इंस्पायर होके, because cotton was first produce in this area. Important crops जो कल्टीवेटेड थे, अगर हम उनकी बात करें तो वो कौन थी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स, जैसे वीट था और यहाँ पे क्या था, बार्ले भी था। ओके, वीट था एंड क्या था यहाँ पे, बार्ले था। Okay, so in the early times region of Indus valley possess करता है हाई नेचुरल वेजिटेशन। रून्स यहाँ पे शो करता है कोई भी साइन की यहाँ पे भाई कैनल का जो कैनाल का जो इरिगेशन सिस्टम है वो कभी प्रैक्टिस भी किया गया होगा या नहीं, हमारे पास कोई ऐसे एविडेंसेस नहीं है। आयरन लगभग एक हज़ार साल पहले, जीसस क्राइस्ट की बर्थ से एक हज़ार साल पहले यहाँ पे डिस्कवर होता है। एंड जो लोग थे वो वुडन प्लाउ भी यूज़ करते थे, वुडन प्लाउ जो है वो यहाँ पे यूज़ करते थे। Houses were constructed at a slightly raised platform. Okay, so as compare to the streets, raised houses may be an indication, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड्स आती थी रेनी सीजन में, तो एग्रीकल्चर वो सीवियरली हैम्पर्ड ड्यूरिंग समर्स। ठीक है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि फ्लड वगैरह का वहाँ पे बहुत ज़्यादा देखा गया है। ओके, डोमेस्टिकेशन की बात करें अगर हम, एनिमल्स डोमेस्टिकेशन ये लोग करते थे नहीं करते थे। ऑल्दो हड़प्पन प्रैक्टिस करते थे एग्रीकल्चर को, agriculture animals were kept on a large scale. Dogs वहाँ पे पाए गए हैं, वहाँ पे कैट्स पाए गए हैं, ऑक्सन पाए गए हैं एंड बफेलोज पाए गए हैं। Goats, sheep, elephants and pigs were domesticated. Humped bull was favourite among Harappans. Asses and camels were used to carry loads. तो यहाँ पे हम्ड जो बुल है वो भी ये लोग जो है ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे कॉमन था। ठीक है, they were familiar with all these uh, animals. Now next is, earlier it was believed that कि horses were not tamed by the Indus Valley people, but later हमें हड्डियाँ मिलती हैं, स्केलेटन मिलता है हॉर्सेस का कुछ रीजंस में सिविलाइजेशन के, जिससे हम ये यकीन करने को मजबूर हो गए कि यहाँ पे ये लोग प्रैक्टिस करते थे किसको, बेसिकली हॉर्सेस भी यहाँ पे पाए गए थे। सो, इससे हिस्टोरियंस को ये भरोसा हो गया कि horses were also domesticated there. And existence of wild animals जैसे राइनोसेरस था, टाइगर था, बाइसन था, has also been confirmed has also been confirmed there. Okay, so trade की अगर हम बात करें तो indus valley civilization एक ट्रेडिंग सोसाइटी थी, व्यापार करती थी and instead of metal money ये फॉलो करते थे बार्टर सिस्टम। यहाँ पे आपको एक चीज़ मिलेगी कि कोई भी कॉइन्स uh, वगैरह ये लोग नहीं बनाते थे, बार्टर सिस्टम फॉलो करते थे। बार्टर सिस्टम में बेसिकली क्या होता है कि if I am selling potatoes and you needs tomatoes, so we both can exchange you know our materials with each other. This is known as barter system.
Okay, so there is evidence that Harappan carried trade. Harappan जो है वो क्या करते थे, ट्रेड को कैरी करते थे, ट्रेड को क्या करते थे, कैरी करते थे। And trade links have been found up till Mesopotamia and Turkey. अब मेसोपोटामिया के साथ इनका ट्रेड होता था, टर्की के साथ होता था। मेसोपोटामियन रिकॉर्ड्स रिफर करते हैं to Indus region as Meluhha. Mesopotamia के जो लोग थे जिनके साथ हमारे indus valley civilization के जो लोग थे उनका ट्रेड होता था, वो इस रीजन को मेलुहा बोलते थे। ठीक है। Main exports were agricultural products and finished products, जैसे कि कॉटन के जो सामान हैं, गुड्स हैं, वो एक्सपोर्ट होता था। कार्नेलियन के जो बीट्स हैं, बेसिकली कार्नेलियन एक पत्थर होता है, कार्नेलियन के बीट्स एक्सपोर्ट होते थे, पॉटरी एक्सपोर्ट होती थी, shell and bone system and bone inlays. अब यहाँ पे हम इनका वेट सिस्टम देखते हैं, हड़प्पन का मेजरमेंट सिस्टम। एक्सकेवेटर्स ने पाया गया है कि कुछ number of balance weights made up of chert. These weights are in the shape of a cube. Most basic weight found most commonly was about जैसे thirteen point six five grams. Other weights were subdivisions or multiples of this weight. Weights proceeded in a series, first doubling from one two four eight to sixty-four and then in decimal multiples of sixteen. So the relation of the common weight with other weights is described as above. जैसे multiples of the smallest unit one, two, four, eight, sixteen, thirty-two and sixty-four. two fours are eight, uh, two twos are four, four twos are eight, eight twos are sixteen, right? two fours are two twos are four, four twos are eight, eight twos are sixteen, sixteen uh, twos are thirty-two and thirty-two are sixty-four. All right, measurement system Harappan follow करते हैं मेजरमेंट सिस्टम को। फुट की जो लेंथ थी it was thirteen point two inch and of cubit it was eighteen inches और forty-four centimeter. Several sticks with measures marks including one made of bronze have been discovered. Cubit refers to length of the arm from the elbow to the tip of the middle finger. Elbow जो है, एल्बो हमारी जो एल्बो है, कोहनी जो है, उससे जो टिप होता है हमारी मिडिल फिंगर का, वहां तक जो है क्यूबिट बोलते हैं उसको, ठीक है, क्यूबिट बोलते हैं। तो क्यूबिट उस चीज़ को यहाँ पे रिलीजियस प्रैक्टिसेस की बात करें तो कोई भी एविडेंस नहीं है यहाँ पे, टेम्पल बिल्कुल नहीं पाए गए हैं, कोई भी रिलीजियस स्ट्रक्चर नहीं मिले हैं एक्सेप्ट ग्रेट बाथ और फायर एल्टर्स कालीबंगन में एंड लोथल में। Okay, so on the basis of the material remains We can say that it can be deduce that religious practices जो है हड़प्पन पीपल की बहुत सारे फीचर्स थे लेटर हिंदुइज्म के, जैसे वो लोग वर्शिप करते हैं बाद में हिंदुइज्म में मदर गॉडेस का, then Pashupati Shiva का, animal worship, tree worship etcetera. Terracotta जो फिगर है मदर गॉडेस की वो भी यहाँ पे पाई गई है हड़प्पा में। A plant is shown growing out of the womb of a woman. Figure represents the goddess of earth. ये फिगर क्या बताती है? गॉडेस ऑफ the earth के बारे में बताती है। Terracotta figure of mother goddess, male deity has been depicted with two horns sitting in a cross legged position, जैसे सिटिंग पोस्चर होता है एक योगी का। उनके पास चार तरह के वाइल्ड एनिमल्स हैं जो उनको सराउंड किए गए हैं, elephant, tiger, rhinoceros and buffalo, and beneath उनकी फीट में अपीयर्स करते हैं दो deers. This deity appears similar to Shiva of later Hinduism. जो शिवा होते हैं बाद में जो हिंदुइज्म में आते हैं उन्हीं uh, से इनको कंपैरिजन किया गया है। अब यहाँ पे स्क्रिप्ट आप देखोगे, सील, ये indus valley civilization के सील है और सील पे ये यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखी गई है। स्क्रिप्ट को अभी डेसिफर नहीं किया गया है। डिक्लाइन देखते हैं इंडस हड़प्पन कल्चर की। तो Harappan culture came to a sudden end. Exact reason क्या है इसके कोलैप्स का वो नहीं पता है। हावेवर बहुत सारे रीज़न हैं जो हाइपोथेसाइज्ड किए गए हैं। पहला है कि वहाँ पे फ्लड्स आई हैं, फ्लड्स की वजह से यहाँ पे क्या हुआ होगा कि कोलैप्स हो गया होगा indus valley civilization का। ठीक है, अर्लियर सिविलाइजेशन इमर्ज करते थे वाटर बॉडीज़ के अराउंड, तो जब लार्ज फ्लड्स आती थी तो वो सारा जो सिविलाइजेशन है indus valley civilization उसको उसने वाइप आउट कर दिया होगा। ज्योग्राफिकली रीजन ऑक्यूपाइड जो था harappan civilization से, it was prone to earthquakes, repeated earthquakes वहाँ पे आते थे एंड जिसकी वजह से डिक्लाइन हो गया Indus valley civilization. So we know that Harappan traders थे, वॉरियर्स नहीं थे, तो जो पीपल थे सिविलाइजेशन के were not prepared for an invasion. Invasions हुआ तो वहाँ पे क्या हुआ, आ, उनका यहाँ पे डिक्लाइन हो गया। All right, now we know that कि अनबरीड स्केलेटल रिमेन्स भी पाए गए हैं मोहनजोदारो में। अनबरीड स्केलेटल रिमेन्स, इस तरह के जो रिमेन्स है साइन है कि इन्वेजन्स हुआ है, एग्रेसिव इन्वेजन्स हुआ है। Aryan invasions may be the reason behind the decline of Indus Valley civilization. Another possible reason behind end of this civilization may be drought and spread of disease. ये कुछ पैंडेमिक आया जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हो गया, इनका डिक्लाइन हो गया।
Alright, now next is difference क्या क्या है हड़प्पा कल्चर जो है और वेस्ट एशिया का जो कल्चर है मेसोपोटामियन का। हमारे जो कल्चर uh, जो है हड़प्पा कल्चर, उनके टाउन बहुत ही प्लानिंग के साथ uh, बनाए गए थे, right. So town was haphazardly planned. हमारा जो ड्रेनेज सिस्टम था वो वेल मेंटेन था। मेसोपोटामिया में no not much preference was given to sanitation. Rectangular houses थी with brick lined bathroom, no particular shape for the houses, did not have a particular language, had their own language. यहाँ पे हड़प्पा कल्चर में कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज नहीं थी, लेकिन मेसोपोटामियन लोगों की अगर हम बात करें तो उनकी एक अपनी लैंग्वेज थी, अपनी खुद की लैंग्वेज थी, खुद की उनकी एक अपनी स्क्रिप्ट थी। ओके, कुछ इम्पोर्टेंट साइट्स है indus valley civilization की, जैसे बनावली है, ये फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में है जो हरियाणा में है, ठीक है, कंट्री इंडिया में है। यहाँ से क्या क्या एक्सकेवेशन जब हुआ, फाइंडिंग हुई, तो क्या क्या यहाँ से मिला एक बार देख लेते हैं। यहाँ से बनावली से बार्ले मिला है, टेराकोटा मिला है, टेराकोटा का बेसिकली प्लाव मिला है। Saw two cultural phases, pre Harappan and Harappan, similar to that of Kalibangan. अब आता है चान्हूदारो, तो चान्हूदारो में क्या क्या मिला है? नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट जो कि सिंध में है, पाकिस्तान में, बीड मेकिंग फैक्ट्री वहाँ पे मिली है। लिपस्टिक का यूज भी होता था, only inside in the site without a citadel. ये एक सीटाडेल यहाँ पे नहीं मिला है चान्हूदारो में। dholavira kutch डिस्ट्रिक्ट गुजरात में, इंडिया में चैरियट की फिगर मिली है जो टाइड है pair of bullocks and driven by a nude human. Water harvesting and number of reservoirs, use of rocks for construction, all the three phases of the Harappan culture. Harappa Sahiwal district Punjab Pakistan में ग्रैनरीज मिली है, कॉफिन बरियल्स मिला है and lot of artifacts. First town which was excavated and studied in detail वो था हमारा हड़प्पा। कालीबंगन जिसका मतलब होता है ब्लैक बैंगल्स, तो यहाँ पे हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो है राजस्थान में, वहाँ पे मिला है। बेक्ड या फिर बर्न बैंगल्स यहाँ पे मिली है, फायर अल्टर्स मिले हैं एंड शिवालिंगम मिला है, स्मॉल सर्कुलर पिट्स मिला है जो कंटेन कर रहा है large urns and accompanied by pottery, bones of camels. Lothal Ahmedabad district में है गुजरात में, यहाँ पे बीड मेकिंग फैक्ट्री मिली है, डॉकयार्ड मिला है, button seal, fire altars, painted jar, earliest cultivation of rice that is one eight zero zero B C. Mehrgarh Balochistan में है, पाकिस्तान में, अर्लीस्ट एग्रीकल्चरल कम्युनिटी ये थी। मोहनजोदारो लरकाना डिस्ट्रिक्ट सिंध में है, ये भी ये पाकिस्तान में है। Great bath, great granary, bronze dancing girl, bearded prince king, terracotta toys, bull seal, Pashupati seal, three cylindrical seals of the Mesopotamian type and a piece of vomit cloths, largest site covering five hundred hectares, ये यहाँ से मिला है।
फिर Surkotada Kutch district Gujarat India, bones मिले हैं हॉर्स के। अगर हम हड्डी की अगर हम बोन्स की बात करें तो वो सिर्फ हॉर्स की बोन की बात करें तो वो सिर्फ गुजरात से मिला है, कुछ डिस्ट्रिक्ट से। आ, उसके बाद आता है सुटका गेंडोर, बलूचिस्तान में है, पाकिस्तान में है, coastal city like Surkotada. Rakhigarhi Hisar district Haryana में, यहाँ पे भी तीनों फेजेस मिले हैं हड़प्पन कल्चर के। सेकेंड लार्जेस्ट साइट है राखीगढ़ी, इसका जो एरिया है वो टू फिफ्टी हेक्टेयर्स है। अब यहाँ पे ये प्रैक्टिस क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस एक बार हम देख लेते हैं। Okay, so which one of the following animals was not represented on the seals and terracotta art of the Harappan culture? Cow, elephant, rhinoceros, tiger. Okay, I think it was cow. Okay, let us check. Yeah, it was cow. उस पर रिप्रेजेंट नहीं थी। Second earliest evidence of silver in India is found in the city. पहले जो एविडेंस है सिल्वर के, सिल्वर मतलब चांदी का, वो कहाँ पे पाया जाता था? हड़प्पा में, पैलियोलिथिक में, वैदिक में। तो सिल्वर का तो कहीं भी नहीं पाया गया, तो ये आ जाता है हमारा सेकंड। ओके सॉरी, सेकंड का ए हमारा आ जाता है हड़प्पा के कल्चर में ही सिल्वर पाया गया है। इंडस या फिर Harappa culture is Neolithic culture है, पैलियोलिथिक कल्चर है, चालकोलिथिक कल्चर है या फिर पोस्ट चालकोलिथिक कल्चर है। I think it is Chalcolithic culture and let's check. Yeah, now fourth one is which one of the following archaeologists initially discovered the Mohenjo-daro site of the Indus Valley civilization? Uh, Mohenjo-daro, uh, I think he was Dayaram Sahni. Fourth का B, Dayaram Sahni ने ही discovered. No, it's wrong. It is the fourth C, Rakhi Rakhal Das Banerjee. Okay okay okay. Mohenjodaro की जो साइट है वो दयाराम सहनी ने नहीं बल्कि बैनर्जी थे, Rakhal Das Banerjee. Harappa site showing evidence of two cultural phases, Harappan and pre Harappan. तो वो कौन सी साइट है? लोथल है, मोहनजोदारो है, चानूदरो है या बनावली है? तो it is fifth का डी, uh, जहाँ पे दोनों का दिखा रहे हैं हड़प्पा एंड प्री हड़प्पन, तो वो हमारा बनावली है, Banawali Banawali. Okay, so regarding the Indus Valley civilization, consider the following statement. Okay, perfect in past. Alright, so ये कुछ क्वेश्चंस आए हैं एंड uh, आपको ये आंसर मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के देने हैं। And thank you so much, please keep watching, next lecture जल्दी आने वाला है। Thank you.